मैं आपको लेट चल्ता हूं सईयर पश्वि प्रयागराज के मुडेरा गाओं में जहां पर जानेंगे वहां पर क्या समस्या पर्शानी है तो चलिए चलते हैं कि दूस्तों हम आप पहुंचे मुंडेरा गाउं में और यहां पर जानेंगी यहां की लोगों की समस्या और यहां पर क्या मेंन मुख्य समस्या है वो जानेंगे यहां की लोगों से कि दोस्तों इस वक्त हम मुडेरा गाउं में और आप देख सकते हैं कि नीचे क्या हालात हैं लगबग जैसे लगता है कि दो-तीन सालों से हां सफाई नहीं हुए और यह पूरा वाक्य में लहते हैं लोग प्रयाग राज में बताते हैं लोग विकास हो चुका लेकिन मुझे लगता भी यहां पर काफी डिवल्लेप्मेंट जरूरी है और यह नाले की हालात बता रहें कि क्या हालत यहां पर इस्टी है और बहुत लोग हमाई सबस्दे को पर बातचीत की थी लेकिन अभी तक इस पर कोई सुनवाई नहीं हुई और यहां के हालात आप देख सकते हैं बद से बद तर हालात अभी देखे नाली इस तरह से आया तबड़ी परसानी हुई और नाला वैसे का वैसा पड़ा है वीज पर कोई कारवाही नहीं हुई है जाने के हालात में तो इधर रास्ता नहीं है और अबहुत ही बुरा आस्ता इतना लंबा में पूर बीश्य अब होड़ी और देने का विचार आप लोग वोड़ देंगे अच्छा अब है अब है अब है कि अधिक शफाइज दखेंगे इस पर रोड़ वोड़ कुछ बन नहीं रहा है और माता जी कह रहें ना कभी बना है ना कभी बनेगा दोस्तों आप देख सकते इतना घंदा है इसके पहले में मैं इसको कई बार दिखा चुका हूँ लेकिन यहां पर भी कोई ध्यान नहीं दे रहा है और इस गाहों की आध मुझे लगता बहुत ही बिगड़ चुकी है और अलग इसमें चुनाओ का समय है कोई नेता मंत्री यहां पर भी वोड मांगने भी साइद नही है क्योंकि वोट मांगेंगे किस मूर से यहां पर कोई काम हुआ नहीं है और यहां भी यह आपका नाम जाना चाहूंगा सर क्या नाम सराफ कर एक इतने साल से है प्रसानिक तो गई सिकायद किया अप लोग ने इस इसकायद करते हैं इदे कोई सुनाई में इने तेक अगाह और नहीं हुआ है कौन से सबस्त अब पहले तो यह लगेगा वहाँ जाओ वहाँ जाओ तो बोलते हैं नहीं इसी तरह दोड़ाते रहते हैं तो यहां क्या थो सबस्ता लगते था और नमबर नाम एकतिस में भी आता है यह वाड नमबर छे हैं अब छे हो गया है जी जिए बाद नमर छे है और 31 में बताते हैं लोग कहते हैं अब आपने कई और जगह कंप्लेंड नी कि मेर साइबा के पास कंप्लेंड नी कि कुछ जाधे से से ठीजय के पुछ आई साइथ म ध्राइक अड़िय। अर्ड जाया जा यह थे पां यह परचानी कब यह पर्शानी कट में अःता है ब कप वर्शाथ में विक्षर मार एजय जाते हैं जाते हैं भी मारै यह जाते हो बिमारिया अई बाट पोड देए बार जब काम करेंगे तो पिछली बार दिया था ने थे खुछ भी नहीं भाट दिया था पिछली जा जाटे खुछ भी अब लोग आएंगे यह तो काफी यहां पर कोई इंटर लॉक्षिंग का भी काम नहीं किया है बत्तर रास्ता पूरा कीचर गारी वड़ी आना तो बड़ा मुस्किल हो जाता हूँ बहुत मुस्किल है तो मगान वगरा जैसे बनवाना वह तो हीटे वालों कैसे आते सब यह व और दोस्तों आपको और नजदीक से दिखाता हूं कि तो लोग आ रहें उनसे बात्यत करें और यहां पर देखिए मैं को दोस्तों दिखातों यह रास्ता देखि कितना घंडा है कि देखिए और अभी तक यहां पर और यहां देखिए पानी का जो सिस्टम यह भी आप देख सकते हैं कितना परिशानी है मतलब शहर में रहकर के भी मुझे लगता है जी सत्रा के हालाथ है काफी देखने हैं यह देखिए और रास्ते के तो बहुत बुरा हाला अगर नीचे देखिए तो आप कई जानवरों के फिर आपको पैरों पर निशान भनेंगे और यह काफी गंदा यह बिन्यों वजे का परिशानी यह चेलना पड़ रहा है देखिए रास्ता पूरा तरह से ब्लॉक है एक साइड में पूरा गोबर रखा है और भी पूरा मलवेक तरह जी जाए पीछ पिछान पर यहां पर सफाई वगर कभी नहीं होती है पूरा डश्बीन मना दिया है रास्ते को और जब आप यहां पर आते तो यह पूरा एक किनारा खतम होता है मुझेरा गाहों का और इधर पूरा कछड़ा है तो मतलब बीमारी का पूरा गड़ है अगर देखा जाए तो लेकिन इस पर अभी तक कोई सफाई निसके पहले ज तलाव है यहां पर पानी रुका हुआ है जिस पर मच्छड पन अपने पूरा तकड़ा चाना मच्छड से तो आप लोग नहीं जात कभी नहीं पा सकते साइब ही नहीं बहुत जादा गंदगी तनी जाना सफाई होती नहीं पीछे पड़ जाता है और अगर जरह से भी आप पूरी तरह से खराब हो चुगा है वाइस सामने खड़े हुं से बातजित करेंगे क्या सर क्या हाल चाले पस ठीक है सर आपने वीडियो बनाया इतने दिन हो गए हैं लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई यहां कोई जहांकने नहीं आया नहीं आप लोग इसके पहले कंप्ले इसमें अभिलासा गुपता अनेको नेता लोग आएं लेकिन क्या हुआ सभी आपी जड़ा वीडियो मनाये देखें नाक सिकूर के चले गए लेकिन कोई लोग तो हम लोग तो सर्व समस्या दिखा सकते हैं हमारे हाथ में अगर प्रावर होती तो हम लोग भी कुछ कर सकते ह हमारी गलती इसमें नजर आती है गलती क्या मुझे गलती तो सभी की नजर आती है नहीं में तो लोगों को यह नहीं समझ में आया कि यहां कितनी बीमारीयां फैल नहीं हम लोग कितना बीमार हो रहे हैं अब आप यहां के खुस्बू लेके पता चल जा रहा होगा कि कैसा है जिने गठ्टों तो अच्छा रहे कि नहीं देखिये इनको आने में कितनी तकलीफ होती होगी यह कैसे यहां पर महिला है इसमें जाकना यहां लोग नो इसके पहले सिखायत कहीं तिखाई थी काईट अब हमारे पास कागज विडिकार अब ने सिखायतं कहीं अंधिया अब किया उन्हों ने सिफ आसवासनदिया अच्छा आसवाचन हाद भी आध नहीं हो गया है लेगिन पता ने टेंडर कब होगा इंदेश अब आपर देख सकते हैं तो बहुत आप यह एगा को आप यह रहती हैं आप यह भी रहती हैं आप यह पर करा आपक तो इसामने वाला तो पानी जो पूरा गिर गया होगा दो थ जासे क्योंकि अच्छी दीवाल भी है और रुकना मुस्किल है कैसे कर रहे हैं कितना ज्हेल नहीं तब भी आप सबसे पहले जब शुरू में थी तो यहां पर रोट काफी साफ रहा होगा तब नाला बैता था नाला बना रहा है तो नाला बने पूरा है तो अपने बार वीडियो में भी देखा है हम तो कोशिच करेंगे कि आपकी सिकायत पहुंचे वहां बार बर हम दिखाएंगे मागा हम दिखाएंगे तुसाइद हो इस बार तो कहें चुनाव आपी वोट वोट देने जाएंगे कि निया नाला पर जाएंगे तो हम कैसे वोट देने जाएंगे बच्चे जाते हैं उनको कंदे बिलाद के लिखाओ नाला जातरी पर दिखाओ अब पारिस होने दुसके बाद आपी नियाए पाओ के वहां से यहां तक बड़े मुस्किल से स्कूटी अपनी लेकर आप आप आएंगे तो ठीक है ना अभी बारिस होने तो आप आए पी ने सकते हो पाकि पानिस हील के आओ जाओ जाओ सांप बिच्छू गोजर पैर में काटे पता लागा उपर भी पहुंच जाओ कोई यहां जिंदगी का भरोसा नहीं है यहां भी आदमी है इंसान है यहां लोग वोट देने का विचार है यह नहीं क्योंकि क्योंकि यहां पास सभी लोग आ गये हैं जो नेता जो प्रिजन टाइम में बने हुए हैं वो आए इस समस्थ्या का समाधान नहीं कर पाए इसलिए हम लोग नहीं देंगे कई बहुल जाते हैं तो मतभ्य पहले आपका यह समस्थ्या कर देने जाना तो इस रास्ते से जहाना है जिस रास्ता हमारा कि लिया री नई तहम लेकि कैसे जाएंगे जाएंगे पॉर्ट देने ने वहीं बाट देने-ब कई ने वाहीं रस्ता बन जाएगा तब ticket ले बोर् मादा जी आपकी कुछ समस्य बताएंगी है तो आपको परिशानी यहां दिख नहीं नहीं जाता है तो आपको परिशानी यहां दिख रही है पूरी देख रही है तो दिख नहीं पाती है अच्छा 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 चल नहीं पाती है अभी परिशानी होती है मादा जी इस वोट वोट देंगे वोट देंगे अगर वोट देने के पहले रास्ता क्लियर हो जाता तो आप सब दो वोट देंगे मतलब यह कई जगह जो बाफ यह 20 साल से प्राब्लम है सभी लोग आते हैं यहां के कहानी समाफ शर्फ आसवासन शर्फ आसवासन शर्फ आसवासन शर्फ आसवासन जाना पड़ता होगा और का पानी लएक नहीं चल पाई तो शिकायत वगरा कहीं नहीं कि आपने अब जहां करी तो इस बार वोट देने जाएंगे जाएंगा जब हमार रस्ता बन जाए तो वोट खुब पाड़िया दें जो रस्ता नहीं तो आप दीखा जा रहा कि गाहूंवाले को सबस्त्रेक पहले वाई रोड बनेगा तब वोट मिलेगा अच्छा पानी कभी कि अब यहां फैरे पानी लेने कहा जाते हैं लुग ऩाएंगे तो आप इस पर लोग लडाई करते रहे रहें तो श्ता इलाओ प्लाए तो यह पैस में तब यहां पहला पास करेंद तो पानी के जो यहां पर चोड़ दिया गया है यहां पर सभी महिला और आदमी लोग आते हैं आपर पाई ले जाते हैं तो इस बार यह आप लोगा क्लियर हो गया कि मतलब वोट आप लोग नहीं देंगे भोड देंगे देंगे लिए जिसको भोडु सत्तीमल कि मतलब नहीं है थॉड जैल जयाते कई लोग लोग है आफ जिसको भी वोड दिन आ नए दोस्तों जैसा कि आपने सुना कि मैंस मुडेरा गाव में आपको पूरी समस्या मैंने दिखा दी यहां पर जितनी मैला है और जितने पुरूस हैं उनसे कहना है कि जब तक हमारी यह रोड क्लियर नहीं हो जाती जहां से वोट देने जाना यहां पर निकलना बड़ा मुश्कि दोस्तों आप सभी को अगर वीडियो पसंदा जरूर शेयर करेंगे